हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन आपको कंपनी के द्वारा अवेलेबल कराई जाती है आपके Instrument Cluster में। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, इग्निशन को बिना टर्न ऑन किए मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूं जो आपको पता होनी चाहिए। राइट साइड में आपको टर्न इंडिकेटर मिलता है, लेफ्ट साइड आपको लेफ्ट टर्न इंडिकेटर मिलता है। और अगर आप इस पूरे कंसोल को देखेंगे तो इसे हम कहते हैं स्पीडोमीटर प्लस ओडोमीटर, यानी कि आपका ये स्पीडोमीटर है और ये आपको जो छोटा सा एरिया दिख रहा है इसे हम कहते हैं ओडोमीटर। लेकिन हम इसे एक और कैटेगरी में रखते हैं जिसका नाम होता है हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर यानी कि digital plus analogue, digital plus analogue. आपने देखा होगा पेट्रोल पंप्स में जो मशीन्स लगी रहती है उसे हम हाइब्रिड कंप्यूटर कैटेगरी में रखते हैं। ईसीजी मशीन्स आपने देखा होगा उसे हम हाइब्रिड कंप्यूटर के अंतर्गत रखते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन प्रेजेंट की गई है, यह है आपका स्पीडोमीटर, यानी कि इस गाड़ी की स्पीड मैक्सिमम 110 किलोमीटर तक जा सकती है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। इसकी गाड़ी की स्पीड 92, 95, 100 तक ही इसकी जाती है स्पीड। यहाँ पे दिया हुआ है आपको किलोमीटर पर आवर, यानी कि कितने किलोमीटर में, मतलब कितने घंटे में ये कितने किलोमीटर गाड़ी ट्रेवल कर सकती है, ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नोट डाउन है। इसके नीचे लिखा हुआ है P G M dash F I. P G M मतलब होता है programmed fuel injection, F I का मतलब होता है फ्यूल इंजेक्शन और पी जी एम का मतलब होता है प्रोग्राम्ड। अब हम अपना इग्निशन ऑन करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पास आपको एक बटन अवेलेबल कराया जाता है जिसको हम कहते हैं मोड बटन या फिर रीसेट बटन। हम इससे कोई भी अपनी डिजिटल इन्फॉर्मेशन को रीसेट कर सकते हैं और इससे हम अपनी मोड को सेट कर सकते हैं। जैसे हम अपनी इग्निशन को टर्न ऑन करेंगे आपको मल्टीपल इन्फॉर्मेशन यहाँ देख, देखने को मिलेगी। ये देखिए, अब यहाँ पे नोटिस कीजिए कि आपका जो ये वाला ओडोमीटर वाला कांटा ये पूरा घूम के 110 तक आया, उसके बाद ये रिवर्स पे जीरो पे आ गया। ये ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी गाड़ी पूरा फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को, पूरे आपकी गाड़ी के ईसीयू को इसने चेक किया, मतलब ईसीयू ने आपकी पूरी गाड़ी को चेक किया, उसके बाद पता लगा कि आपकी गाड़ी में अगर कोई फॉल्ट नहीं है, कोई इलेक्ट्रिक सर्किट का फॉल्ट नहीं है, मतलब इलेक्ट्रिकल कोई फॉल्ट नहीं है, तो ये रिटर्न में आ जाता। अगर कोई फॉल्ट होता तो यहाँ पे आपको इंजन वार्निंग लाइट शो हो जाती। इंजन वार्निंग लाइट में आने से पहले मैं यहाँ पे बताता हूँ, यहाँ पे आपका साइड स्टैंड लगा हुआ है। ये देखिए, आपको यहाँ पे साइड स्टैंड का सिंबल देखने के लिए दिख रहा हो, दिख रहा होगा। तो साइड स्टैंड यानी कि आपका जो साइड स्टैंड है नीचे की तरफ लगा हुआ है। जैसे मैं इसको उठा दूंगा, देखिए जैसे मैं इसे उठाऊंगा तो ये हट जाएगा। ये देखिए हट गया, मैंने स्टैंड उठा दिया। अब मैं जैसे ही इसे नीचे लाऊंगा ये आ जाएगा। तो साइड स्टैंड ऐसे वर्क करता है। अब साइड स्टैंड को मैं हटा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। अब यहाँ पास में आपको इंजन वार्निंग लाइट देखने को मिलती है। मैं मैं इग्निशन को टर्न ऑफ करता हूँ, एक बार फिर ओपन करता हूँ। ये देखिए, ये है आपका engine warning light. Engine warning light आपकी सारी मतलब यानी कि अगर आपके ईसीयू में कोई फॉल्ट होगा, आपका फ्यूल पंप खराब होगा या फिर कोई भी आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम होगी तो ये इंजन वार्निंग लाइट आपका ऑन हो जाएगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी में कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है, इसे जल्द से जल्द सर्विस सेंटर पे लेके जाएँ।
अब थर्ड बात करते हैं, यहाँ पे आपको एक और इन्फॉर्मेशन दी जाती है। इसके डिलक्स मॉडल में मेरा जो वेरिएंट है वो है one twenty five B S six, Activa one twenty five B S six alloy variant. इसके डिलक्स वेरिएंट में आपको यहाँ पे ए का सिंबल देखने के लिए मिलता होगा और वो ए का मतलब होता है आइडल स्टार्ट स्टॉप, यानी कि जब आपकी गाड़ी नॉर्मल खड़ी रहेगी तो ऑटोमेटिक वो शट ऑफ हो जाएगी एंड जैसे आप उसे हल्का सा रेस देंगे आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। उसे हम कहते हैं आइडल। आइडल यानी कि बिना कुछ किए बैठे रहना, यानी कि अगर हम कहते हैं ना कि आइडल मत बैठो, ऐसे बेकार है मत बैठो, तो अगर गाड़ी बेकार में आपकी गाड़ी स्टार्ट है तो ऑटोमेटिक वो गाड़ी बंद हो जाएगी। अगर आप हल्का सा एक्सेलरेट करेंगे तो आपकी गाड़ी आगे बढ़ जाएगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं, एक और इन्फॉर्मेशन आपको दी, दिखाई दी जाती है, यहाँ पे है Eco mode. Eco mode मतलब होता है इकोनॉमी मोड। इकोनॉमी मोड में हम देखते हैं कि हमें अपनी गाड़ी से कितना एवरेज मिल रहा है। अब नेक्स्ट चलते हैं इसके ओडोमीटर की तरफ, यानी कि डिजिटल मीटर की तरफ। तो हमें यहाँ पे कई मल्टीपल इन्फॉर्मेशन देखने के मिलती है। नॉर्मल आपका ऐसा रहेगा, टोटल लिखा रहेगा, यानी कि टोटल कितने किलोमीटर आपकी गाड़ी चल चुकी है। टू टू थ्री सेवन मेरी गाड़ी टोटल चल चुकी है और यहाँ पे किलोमीटर दिखा रहा है। टू टू थ्री सेवन मेरी गाड़ी टोटल चल चुकी है। ऊपर की तरफ आपको दिखा रहा है टाइम, टाइम वगैरह कैसे चेंज करते हैं, मोड वगैरह कैसे चेंज करते हैं, सारी वीडियोस मैंने कवर कर रखी हैं और अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है। सारी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, प्रॉपर वे में एक्सप्लेन है। और ये है आपका फ्यूल गेज, यहाँ पास से बड़ा हुआ है पेट्रोल पंप का सिंबल। और ये देखिए, अगर आप नोटिस करेंगे तो ई का जो आपका मेजरमेंट है वो थोड़ा छोटा है, एफ का मेजरमेंट थोड़ा सा ऊपर है, because F मतलब होता है फुल, यानी कि ऊपर तरफ, ऊपर तरफ, ऊपर तक, और ई मतलब होता है नीचे, तो ये नीचे तक है। देखिए ये धीमे धीमे करके ऊपर तक गया है, यानी कि मेरे अभी गाड़ी में पेट्रोल जो है फुल है, तो इसलिए आपको ये फुल दिखा रहा है। और कितने गेज रहते हैं, one two three four five six seven, यानी कि सेवन पॉइंट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब ये मोड बटन को जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा ट्रिप। ट्रिप यानी कि जब भी आप अपनी गाड़ी के इस ट्रिप को रीसेट करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आप अपनी गाड़ी को टोटल कितने किलोमीटर चला सकते हैं। यानी यहाँ से हम ये पता करते हैं कि आपकी गाड़ी में जितना पेट्रोल है तो उससे आपको कितना आ, मतलब कितने डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं, या फिर आपको मान लीजिए यहाँ से कहीं आपको दस किलोमीटर जाना है तो लेकिन आपको पता नहीं कितने किलोमीटर का रास्ता है वो, तो आप इसको रीसेट करके पता लगा सकते हैं कि आपका जो दूरी है वो कितने किलोमीटर की है। इसे हम कहते हैं ट्रिप। नेक्स्ट करते हैं तो यहाँ पे dash dash dot dash kilometre per litre, यहाँ पे आपका होता है current running average kilometre per litre, यानी कि जब आपकी गाड़ी स्टार्ट रहेगी, अपनी गाड़ी को आप ड्राइव करेंगे तो यहाँ पे आपका करंट रनिंग एवरेज किलोमीटर दिखाएगा, यानी कि आपका जो करंट आ रहा है एवरेज, यानी कि आपके ड्राइविंग स्टाइल के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका एवरेज क्या शो कर रहा है। तो यहाँ पे आपको करंट एवरेज यानी कि रनिंग एवरेज आपको दिखेगा, यानी कि आप जो टोटल प्रेजेंट में जो रनिंग कर रहे हैं यहाँ पे आपको दिखेगा वो। एक बार और दबाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा है एवरेज, यानी कि आपको टोटल ऑल गाड़ी आपके ड्राइविंग स्टाइल के ऊपर डिपेंड होकर यहाँ पे आपको टोटल ऑल एवरेज दिखता है, जो कि 40.7 किलोमीटर पर लीटर मुझे मिल रहा है अपनी गाड़ी में। एक बार और दबाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा, अगर अभी आपको नहीं दिख रहा तो यहाँ पे आपको दिखता है रेंज। एवरेज के बाद एक और ऑप्शन आता है आपके पास रेंज, जो कि अब आएगा, देखिएगा।
इसकी भी एक ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ कि अभी रेंज क्यों गायब हो गया, मतलब मेरी गाड़ी में आपको रेंज दिखा बिकॉज जब आपकी गाड़ी में पेट्रोल बहुत ज़्यादा फुल होता है तो रेंज गायब हो जाता है। अभी देखिए मैंने ऑफ किया और ऑफ करने के बाद मैं फिर ऑन करूंगा, अभी रेंज आपको विजिबल हो जाएगा बिकॉज पेट्रोल में थो-, पेट्रोल थोड़ा खाली, देखिए अभी रेंज आ गया, ये देखिए तो रेंज अभी दिखा रहा है 134 किलोमीटर्स। तो अभी मतलब आप कितनी दूरी तय कर सकते हैं, कितना रेंज आप तय कर सकते हैं, तो ये 134 किलोमीटर दिखा रहा है, यानी कि प्रेजेंट पेट्रोल में, यानी कि आपकी गाड़ी में जितना भी पेट्रोल प्रेजेंट है तो उतने प्रेजेंट पेट्रोल में आप 134 किलोमीटर तक गाड़ी को अपने चला सकते हैं। लेकिन इस पर टोटली डिपेंडेंट मत रहिएगा बिकॉज ये कभी-कभी फ्लक्चुएट करता रहता है, यानी कि, आ, मतलब एक तरह से मतलब ये आप इसमें, अ, पूरा बिलीव नहीं कर सकते, यानी कि अगर आप ये 134 दिखा रहे हैं तो मैं मानूंगा इसे 120 किलोमीटर ही मैं इसमें इस गाड़ी को चला सकता हूँ अभी और। तो ये होती है सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपने Instrument Cluster में आपको दिखाई देती है। अगर जैसे ही मैं इसका जो इंडिकेटर है, जैसे ही मैं इसका लेफ्ट राइट इंडिकेटर ऑन करूंगा तो यहाँ से ये राइट इंडिकेटर चलेगा, मैं लेफ्ट इंडिकेटर ऑन करूंगा तो यहाँ से ये लेफ्ट इंडिकेटर चलेगा। और ये होता है, अगर मैं एक और बटन दबाऊंगा तो आपको और इन्फॉर्मेशन एक मिलती है जो कि है अपर की। तो यहाँ से आपको अपर की इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है, यानी कि मैं यहाँ से इसको टॉगल कर रहा हूँ, मैं अपर की या नीचे करूँगा तो डिपर हो गया। अब देखिए आप सामने देखिएगा, अपर डिपर अपर डिपर, तो ये होते हैं अपर और डिपर। और यहाँ पास में आपका हॉर्न दिया गया है। ये सब तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ें हैं, लेकिन Instrument Cluster के बारे में ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मालूम होनी चाहिए थी। सो ये थी आज की video. Thank you so much for watching, love you all guys.